अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to another video. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बीटीसी को देखेंगे एंड साथ ही साथ पूरे मार्केट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहले मार्केट आज पूरा रेड है। ओवरऑल कल ही बोल दिया था कि भाई मार्केट थोड़ा रेड होगा, 42 का 42,600 का लेवल जो है वो हम लोग पकड़ सकते हैं, लेकिन मार्केट ने एक फेक आउट दिया था, आपने देखा होगा, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। रात को मार्केट ने इस वाले लेवल पे 45,400 तक का एक विक लगाया था एंड उसके नीचे, लेकिन जो क्लोजिंग हुई थी आवरली वो हमें दिखी थी अराउंड 44,790। तो वहाँ से दिख गया था कि भाई एक फेक आउट आया है। जितने भी जो छोटे यूज़र हैं, मतलब जो बड़े लेवरेज वाले हैं, उनके एसएल हिट हो गए होंगे अगर उन्होंने प्रॉफिट के अंदर लगाया या वैसे ही एसएल लगाए हुए हैं, ठीक है। एंड अभी भी हमें बीटीसी के अंदर दो ही सिनेरियो दिख रहे हैं, 42,000 का लेवल या फिर मार्केट क्या कर रही है, अगेन 42 तक नहीं आ रही है लेकिन 43,000 के आसपास आती है एंड उसके बाद बाउंस कर जाती है। तो अभी देखना यही है कि मेरे हिसाब से हम लोग अपसाइड ही जाने वाले हैं, ज़्यादा गिरने वाले नहीं हैं। अभी कोई बैड न्यूज़ नहीं है। मैंने पहले भी बोला था कि अगर कोई बैड न्यूज़ आती है तो वहाँ पर गिरने के चांस होते हैं, क्योंकि अभी मार्केट जो है ना न्यूज़ के ऊपर बेस कर रही है यूक्रेन और रशिया की वजह से। अगर अच्छी न्यूज़ आई तो हम लोग 45,000 का एरिया आराम से तोड़ पाएंगे। अगर थोड़ी सी बुरी न्यूज़ आती है तो हम लोग नीचे वाले लेवल जो है ना इनको टेस्ट करके ऊपर जाएंगे, ठीक है। ओवरऑल अभी भी मार्केट बुलिश है और आपने डेली चार्ट को नहीं देखा होगा। अगर आप डेली चार्ट पे जाए ना, मैं यहाँ पे एक डेली चार्ट ओपन करता हूँ, वेट अ सेकेंड। ये ये समझ लो डेली का चार्ट है यहाँ पे। तो डेली के चार्ट के अंदर हमें एक डबल बॉटम दिख रहा है, ठीक है। ये देखो, ये मैंने ऑलरेडी पहले ही मैं डिस्कस कर रहा था इसके बारे में। तो ये एक डबल बॉटम है, ठीक है, ये डबल बॉटम। और डबल बॉटम आपको पता है एक बुलिश होता है, तो उसके हायर चांसेस होते हैं कि हम लोग अच्छा और लंबा टारगेट पकड़ के चलें डबल बॉटम के। और एक बड़े टाइम फ्रेम के अंदर ये बनता है ना जब, तो उसका टारगेट भी बहुत ज़्यादा होता है। एंड दूसरा हमने डिस्कस किया हुआ था कि हमारा जो है ना एक डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, वो भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। डब्ल्यू पैटर्न देखो एग्जैक्टली यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, लेकिन डब्ल्यू पैटर्न कंफर्म कब होगा, जब हम लोगों की क्लोजिंग जो है 45,000 के ऊपर हो, डेली क्लोजिंग, विक वगैरह नहीं, डेली क्लोजिंग जो है 45,000 के ऊपर हो, और ऊपर होके ऐसे हल्का रिटेस्ट होके हम लोग जब ऊपर जाएंगे तो हमारा टारगेट होगा 45,000, जिसको हमने आज से चार दिन पहले ही बोल दिया था कि हम लोगों को मार्च के अंदर ये दिख सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग बुलिश हैं और तो आप लोग में से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बीस तीस एक्स ले लेते हैं और उनकी लिक्विडेशन इतनी पास होती है कि एक पंद्रह मिनट या तीस मिनट की कैंडल जो है उनको लिक्विडेट कर जाती है। तो भाई लोग ऐसी ट्रेड मत लो, उसके अंदर तो आपका पैसा ही जाने वाला है, क्योंकि इतना बड़ा रिस्क मेरे हिसाब से लेना बेवकूफ़ी है। अब देखो, मैंने रात को एक शॉर्ट करवाया था इथीरियम का, Telegram के ऊपर अभी भी अवेलेबल है, हमारे टारगेट भी हिट हो गया होगा। एंड मैंने बोला था कि अगर आप लोग इथीरियम के अंदर शॉर्ट लेते हो, ठीक है, स्टॉप लॉस टाइट लगा के रखना। और हमारा टारगेट था 2900 के आसपास का। मैंने 95% का प्रॉफिट बुक किया था। आप में से बहुत सारे लोगों को मैंने Telegram के ऊपर बता दिया था कि अगर आप प्रॉफिट के अंदर आ गए हैं, क्योंकि आ, आ ही गए थे, मैंने भी ट्रेड लिया था, तो आपने क्या करना है कि अपना स्टॉप लॉस जो है ना शिफ्ट कर देना है प्रॉफिट के अंदर। एंड बहुत सारे लोगों ने किया भी होगा, अगर नहीं किया होगा तो देखो मार्केट क्योंकि एक रात को फेक आउट आया था, ये वाला फेक आउट ये देख रहे हो हम लोग जिसमें 45,400 तक गए थे, उसके अंदर अगर आपने अपना प्रॉफिट के अंदर स्टॉप लॉस लगाया होगा तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा, और अगर नहीं लगाया होगा तो पता नहीं आपकी लिक्विडेशन कहीं होगी। ओ, उसके अंदर जो है ना, मैं यहाँ पे एक इथीरियम का चार्ट ओपन करता हूँ, क्योंकि भाई मैंने इथीरियम की एक और ट्रेड ली थी शॉर्ट, क्योंकि मुझे दिख रहा था शॉर्ट के अंदर सुबह उठ के अच्छी खासी ट्रेड गई है यार, ठीक है, एक दो घंटे के अंदर मोटा प्रॉफिट कमाया है, ठीक है। देखो ये एक चार्ट है, मैंने रात को यहाँ कहीं बोला था कि भाई यहाँ पे हमें दिख रहा है हम लोग डाउन जा सकते हैं, ठीक है, कहाँ लेवल है यहाँ कहीं, ठीक है, उनतीस सौ पिचासी के आसपास से हमने बोला था कि भाई चांसेस हैं कि नीचे जाने के, ओके, और वो हम लोग अच्छा खासा टारगेट पकड़ के चले थे, बट मार्केट ने एक रिवर्सल लिया था। I think ये नहीं था, यहाँ कहीं था, ठीक है, ये वाला लेवल था, ओके। यहाँ पे एक शॉर्ट दिया था, मार्केट गई नीचे, मैंने तो अपना टेक प्रॉफिट कर लिया था। अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया होगा नीचे कहीं तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा, क्योंकि रात को मार्केट ने ये वाला जो बुलिश लिया था ना, विक्स लगाई थी, उसके अंदर बहुत सारे लोगों के एस एल हिट हो गए थे। फिर सुबह उठ के मैंने यहाँ पे देखो, ये जब भी ये बैंड जो है एकदम नीचे को सारे ऐसे क्लोज हो जाते हैं ना, तो ये टाइम होता है शॉर्ट का, तो मैंने शॉर्ट किया था इस वाले लेवल पे around four twenty nine hundred twenty nine hundred forty nine के आसपास, वहाँ से शॉर्ट लिया था फॉर टारगेट अराउंड 29 के आसपास, ठीक है, 2900 के आसपास। वो अगेन हम लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया है। अब वेट करते हैं मार्केट किस ओर जाता है, अगेन रिवर्सल होता है तो हम लोग अगेन एक बुलिश करेंगे। और इसके अलावा हमने के एन सी के अंदर भी एक शॉर्ट पोजीशन ओपन करी थी, ठीक है, के एन सी के अंदर। ओवरऑल सारी मार्केट अभी तो मेरे को बुलिश बुलिश दिख रही है। आ, देखते हैं बाकी क्या होता है। मेरे हिसाब से स्कैल्पिंग करते रहो, छोटी मोटी ट्रेड लेते रहो, लॉस भी होता है प्रॉफिट भी होता है। अभी भी हम लोग एक सपोर्ट लेवल के आसपास हैं, तो देखते हैं 42,000 के आसपास हम लोग आते हैं नहीं, चांसेस तो थोड़े लग रहे हैं। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।